नमस्कार, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। 28 अक्टूबर को आपका हिस्ट्री का एग्जाम है और इस अक्टूबर सेशन के स्टूडेंट्स के लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दो तरीके से आप हिस्ट्री के एग्जाम में पास हो सकते हो। पहला तरीका है आपको चैप्टर वाइज जो मैंने अपनी वीडियोस बना रखी है और मैंने आपको ये भी बताया है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, तो उन्हीं चैप्टर्स को आप फोकस करके आप अच्छे से पास हो जाओगे। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि वो चैप्टर वाइज वीडियो जिसमें मैंने खुद समझाया हुआ है आपको वो कहाँ मिलेगी और कैसे आपको उन वीडियोस को देख लेना है, पहली चीज़। दूसरी बात यह है कि मैंने आपको कुछ Important Questions With Answer दिया हुआ है, तो इसको अच्छे से रीड कर लेना है। एटलीस्ट आपके 70 मार्क्स से 60 प्लस मार्क्स तो ईजिली आपके आने वाले हैं और चैप्टर्स आप पढ़ लोगे तो कोई भी फिक्स क्राइटेरिया नहीं कि कितने मार्क्स आपके आ जाएंगे, 80 90, जो देखो ये प्रेजेंटेशन स्किल पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से आप आंसर लिख कर आते हो। वरना पढ़कर तो सभी जाते हैं, लिखने का तरीका ही आपको अच्छे मार्क्स दिलवाता है, ठीक है। और चलिए आपको पहले मैं ये बता देता हूँ कि वो वीडियोस और वो नोट्स आपको मिलेंगे कहाँ पे, कैसे आपको उनको पता करना है। चलिए सबसे पहले आपको मैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे लेकर आता हूँ। आप ये देखिए कि कल ये वीडियो अपलोड हुई थी चैनल पे और आप सभी ने इसको देखा भी है, लेकिन बहुत कम बच्चों ने देखा। इस वीडियो के अंदर मैंने एनएस बोर्ड की Class 12th History chapter first समझाया हुआ है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंडियन हिस्ट्री। और इस फर्स्ट चैप्टर के अंदर मैंने पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से समझा दिया आपको। और जैसे ही आप इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखोगे तो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको दो लिंक मिलेगा, History All Videos, History Important Questions। मैं अगर ऑल वीडियोस पे लिंक क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने ये लिंक ओपन होके आ जाती है। मैंने आपको जो चैप्टर्स बताए हुए हैं पीडीएफ के अंदर कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर्स को कवर तो करना ही है आपको, और ये चैप्टर्स जो मैंने ऑलरेडी समझाया हुआ है आपको इनको देख लेना है। आपके पास सिर्फ दो दिन बचा हुआ है, अगर आप इन वीडियोस को पहले से देख लेते तो बहुत अच्छा रहता है। ये प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, प्लेलिस्ट से आप चेक कीजिए, कीजिए सारी वीडियोस के लिए, वहाँ पे आपको सब मिलेगा। ये, ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको मैंने ब्लू प्रिंट और Marking Scheme बताया हुआ है। इसके बाद चैप्टर फर्स्ट है, ठीक है, और ये चैप्टर सेकंड है हमारा geographical setting and pro historic cultures of India. ये सेकंड चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट है ये वाला, ठीक है। फिर हिस्टोरिक सिविलाइजेशन और ये भी environmental impact on Indian history. ये तीनों जो वीडियोज़ है वो सेकंड चैप्टर की है। इसके बाद हड़प्पन सिविलाइजेशन है, फिर द वैदिक एज है हमारा chapter, change in the later Vedic age, from Janpad to empire हो गया, सिक्स महाजनपद हो गया, एंड फिर पोस्ट मॉडर्न डेवलपमेंट हो गया, और आर्ट एंड आर्किटेक्चर। ये सभी चैप्टर सीक्वेंस में चल रहे हैं। तो जैसे जैसे वीडियोस ये सीक्वेंस में मैंने आपको दी हुई है, आप प्लीज़ इन वीडियोस को ऐसे सीक्वेंस में देख लीजिए। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इन चैप्टर्स की वीडियोस को देखने के बाद, जैसे जैसे मैं आपको मैंने दिया है, बहुत अच्छे आपके मार्क्स आ जाएंगे। इन वीडियोस के अंदर आपका एंशिएंट वर्ल्ड और मॉडर्न वर्ल्ड जो भी चैप्टर्स है वो कवर किए गए हैं। एंड में मैराथन वीडियो से इसको भी देख लेना ताकि आपको जस्ट एक रिवीजन हो जाए। ये जो है ना हिस्ट्री में जीरो से हीरो बनने की निंजा टेक्निक, इसके अंदर मैंने आपको बताया था, पूरा मैराथन लिया था ये, इसमें आपको मैंने रिवीजन करवाया था, ठीक है। तो इसके अंदर जो मिडिएवल हिस्ट्री आपकी चैप्टर नंबर नाइन से लेकर I think thirteen तक या फोर्टीन तक, ये चैप्टर्स में कवर नहीं है। मिडिएवल हिस्ट्री के अंदर आपको खिलजी वंश, गौरी हो गया, मोहम्मद गौरी हो गया एंड मुगल काल हो गया, ये चैप्टर्स मैंने इसमें नहीं पढ़ाए हुए हैं। लेकिन मिडिएवल हिस्ट्री में आपको चैप्टर नंबर टेन, इलेवन और ट्वेल्व ये भी तीनों कर लेना है। बाकी मैंने जो पीडीएफ में बताया आप उनको भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया इंपॉर्टेंट हमारे वीडियोस जो आपको देखना है, और मैंने आपको लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ये चीज़ आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, आप क्लिक करके इसको देखना अभी से स्टार्ट कीजिए। एक दिन में आप तीन से चार वीडियोस भी देखते हो, पाँच छः वीडियोस भी देख लेते हो, तो दो दिन में आप लगभग पंद्रह बीस वीडियो आराम देख लोगे अगर आप अपनी वो कंटिन्यूटी को इंक्रीज कर लेते हो आप, ठीक है। इसके बाद आपको दिया गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आप जैसे इस पर क्लिक करते हो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और यहाँ पे देखिए आपके सामने कुछ क्वेश्चंस निकल कर आएंगे और ये क्वेश्चन जो है एंटायर सिलेबस से बनाया गया है, जो हिंदी में दिया गया है उसके बाद वो इंग्लिश में भी ज़रूर दिया गया होगा, आप सही से देख रहे हैं इसमें, और आप जस्ट इनको एक बार रीड कर लीजिए। मैं गारंटी के साथ तो ये नहीं कह सकता कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएंगे, लेकिन इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि ये क्वेश्चन वो हैं जिनको पढ़ने के बाद जस्ट आपको जो कंसेप्ट है वो ज़रूर समझ में आ जाएगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, क्या होता है कि बच्चे फिर प-, पेपर देने जाते हैं, वो एग्जाम देकर आते हैं, उनको लगता है कि सेम, जैसे कि मान लो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, मान लो ये क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का पतन एक प्राकृतिक आपदा है या विदेशी आक्रमणों के कारण इसका पतन हुआ। अब एग्जाम में क्वेश्चन यही वाला आए बट घूम कर आ जाए, हड़प्पा सभ्यता, अ, पतन की जगह आ जाए हड़प्पा सभ्यता की समाप्ति के मेन कारण बताइए, मुख्य कारण बताइए। अब क्वेश्चन अगर घूम कर भी आता है तो बच्चों को लगता है ये same as it is word नहीं आया, फिर आप कमेंट्स करते हो तो मुझे बहुत बुरा लगता है उस टाइम। आप क्वेश्चंस को पहले समझो, इसलिए मैं कभी भी आपको ये नहीं कहता कि जस्ट कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पे बीस तीस क्वेश्चन पढ़कर जाओ, पेपर देने चले जाओ, ऐसा कभी भी गलती मत करना आप। ये एनएस बोर्ड का एग्जाम है, वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको क्या करना है, चैप्टर को ही समझना है। चैप्टर बुक के बीचों में से क्वेश्चन बना के दे देंगे और आपने जस्ट कुछ क्वेश्चन पढ़ के चले गए, मज़ा नहीं आएगा दोस्त, पेपर छोड़ कर आ जाओगे, फिर बना के लिख के आना पड़ेगा, फिर आप बोलोगे पेपर अच्छा नहीं गया। इसलिए पहले आपको इन वीडियोज़ को देखना है और इन वीडियोज़ को देखने के बाद जैसे आप इन वीडियोज़ को देख लोगे देन उसके बाद आपको इन क्वेश्चंस को रीड कर लेना है। ये क्वेश्चंस एंटायर सिलेबस से बनाया गया है, I think आपकी बहुत हेल्प करी गई है अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो। रीड करने में क्या जा रहा है, अगर आपके पास टाइम है तो इनको अच्छे से रीड कर लीजिए। बहुत मुश्किल से इसको क्वेश्चन को हम बनाते हैं, काफ़ी मेहनत लगती है इसको बनाने में, हमारी टीम इसको प्रिपेयर करती है, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चंस को रीड कर लीजिए। तो देखो है ना, देखो साफ बात कहता हूँ मैं, कोई झूठ बोलने नहीं आया आपके सामने यार, इसलिए आपकी प्रिपरेशन करवा रहा हूँ मैं, मेहनत से करवाऊंगा, एक नंबर तरीके से आप सभी को पास करवाऊंगा। जस्ट आप इन सभी स्टेप को फॉलो करते जाइए। तो ये वीडियोस आपको देखना है और वीडियोस देखने के बाद आपको इन क्वेश्चंस को भी रीड कर लेना है जस्ट कि अच्छा ऐसे क्वेश्चन तो इसका आंसर इस तरीके से देना है मुझे। तो आंसर देने का तरीका और आंसर्स में कैसे हम लिख सकते हैं इसका तरीका आपको ये पढ़ने के बाद समझ में आ जाएगा।
क्योंकि हिस्ट्री का एग्जाम है, क्वेश्चंस अलग तरीके से घुमा के पूछे जा सकते हैं। तो चैप्टर समझ लोगे और इन क्वेश्चंस को पढ़ लोगे, बहुत अच्छे तरीके से आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। आई होप आपको अब ये समझ में आ गया कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है। वीडियोस देखना है और क्वेश्चंस को जस्ट रीड कर लेना है। बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं है या बुक्स नहीं है तो अब आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जस्ट वीडियोस देख लीजिए आप। और कोशिश ये करना, जब वीडियोस देख रहे होगे तो उन की पॉइंट्स को नोट डाउन करते जाना, क्योंकि जस्ट बिफोर द एग्जामिनेशन आप उनको रिवीजन कर सकते हो। आप अपने उस पेज को साथ लेकर जाना जिस पे आप नोट्स बनाओगे, वीडियोस को देखते देखते की पॉइंट्स बना लेना, ताकि उस टाइम कुछ आपको याद भी रहे। बाकी हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर जो पेड वाले हैं हमारे, आप पेड वर्जन भी ले सकते हो। पेड वर्जन में क्या होता है ना कि हम चैप्टर वाइज दे देते हैं, तो आप पेड वर्जन भी ले सकते हो। बाकी फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको दिया हुआ है, वीडियोस भी फ्री ऑफ कॉस्ट दी हुई है। देखो जितना हम कर सकते हैं आपके लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि इस बार एन बोर्ड का जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छे तरीके से आए। पिछले बार 52% था, इस बार 82% हो और आगे चल के 92% हो, 100% भी एक टाइम ऐसा होगा और ज़रूर होगा ये, आप और हम सब मिल के करेंगे ये। इस एग्जाम में एक भी क्वेश्चन छोड़कर मत आना, क्वेश्चन चाहे जैसा भी आए आपको, आप अपने वर्ड्स में ये बनाकर लिख सकते हो और इसका पूरा फ़ायदा उठाना है आपको। तो प्लीज़ जैसे भी लिख कर आओ, बट लिख कर आना है, क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आना है। बहुत अच्छा आपके मार्क्स आएंगे। मैं प्रभु से प्रार्थना करता हूँ आप सभी के पास होने के लिए। अगर आप अच्छे से पास हो जाते हो, पेरेंट्स खुश, आप भी खुश, मनीष वर्मा भी खुश, क्या लगेगा उस टाइम यार, वाह क्या रिजल्ट आया बच्चों का। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। प्रभु से ऐसी कामना करता रहूँगा, आपके चेहरों की मुस्कान बनता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।